देखो भाई, अगर आपको कभी साठ पैसे स्टॉक मिले, आंखें बंद करके बाय कर लेना, जैकपॉट हो सकता है। और स्टॉक में ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है तो ज़्यादा क्वांटिटी बाय मत करना। और दूसरी बात, हमेशा अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए मार्केट में इन्वेस्ट किया करो। रिस्क पता है तो तभी मार्केट में बाय सेल करो, नहीं पता तो पहले पता करो कि आपका रिस्क क्या है।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए एक और पेनी स्टॉक जो मुझे अच्छा लग रहा है बेसिकली, ठीक है। और अब आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ जो चीज़ें मैं आपको शेयर करता हूँ वो एजुकेशनल पर्पस होता है, ठीक है। तो हो सके तो अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए आप इन्वेस्टमेंट करना अगर करना चाहती हो। वैसे मैं सलाह नहीं दे रहा हूँ इन्वेस्टमेंट की, वो आपके ऊपर छोड़ता हूँ, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप कर सकती हो। दोस्तों वीडियो को बड़ा बनाने का फ़ायदा है नहीं, क्योंकि बहुत लोगों के पास टाइम नहीं होता है पूरा वीडियो देखने का, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी लोग बहुत बिजी रहते हैं, राइट, उनके पास टाइम नहीं मिल पाता है पूरा वीडियो देखने का। तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा करूँगा अगर आप थोड़ा भी अपने पैसे से प्यार करते हो तो डेफिनेटली वीडियो को अंत देख के जाना, कुछ ना कुछ शायद सीखने को मिल जाए, आप खुद भी अपनी रिसर्च कर सकते हो। फिर वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो डेफिनेटली शेयर कर देना, शेयर कर सकते हो टेलीग्राम में, ट्विटर में, व्हाट्सएप में, फेसबुक में पक्का शेयर करके जाना और लाइक करके सपोर्ट दिखा सकते हो कि हाँ आपको वीडियो अच्छा लगा। डिसलाइक भी कीजिए। तो दोस्तों एक स्टॉक है, काफ़ी दिनों से मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ, दिया नहीं क्योंकि बहुत सारे पेनी स्टॉक मैं सिर्फ ऑब्जर्व करता हूँ, ठीक है। जो, जो चालीस पैसे से पचास साठ पैसे सत्तर पैसे भी हो गए, क्योंकि ऑब्जर्वेशन करना पड़ता है, राइट। प्राइस को देखना पड़ता है, प्राइस को देख के पता चलता है कि हमें स्टॉक को बाय करना है नहीं करना है। तो ये जो Vision Corporation Ltd कंपनी है ये मुझे अब अभी अच्छी लग रही है हाल फिलहाल। नाइन्टी थ्री पैसे का इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है, ठीक है। मेरे हिसाब से आप बाय कर सकते हो, लेकिन मैं सलाह दूंगा कि आप मान लीजिए अगर आप सोच रहे हो कि इसमें मैं दस रुपये इन्वेस्ट करूं, एक एग्जांपल के तौर पर आप समझ लीजिए अगर आप दस रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप दस में से आधा करो, मतलब पाँच रुपये इन्वेस्ट अभी करो, ठीक है। मुझे लगता है पचास पैसे साठ पैसे आपको मिलता है स्टॉक, तो एक अच्छा बेट हो सकता है। तो मैं बता देता हूँ उसके बिजनेस के बारे में। तो दोस्तों बिजनेस के बारे में आप देख सकते हो, इसका जो मेनली काम है ये प्रोडक्शन करता है मूवीज़ की और नाटकों का, राइट। तो काफ़ी अच्छा बिजनेस है, मतलब एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट बिजनेस है ये, ये कभी बंद नहीं होने वाला बिजनेस है। और दोस्तों मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा कि ये स्टॉक मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट ट्राइडेंट हो सकता है। जो ट्राइडेंट स्टॉक है आप जिसको देख रहे हो सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड करा, सोलह सत्रह रुपये के आसपास, मेरे हिसाब से नेक्स्ट हो सकता है। उसका बहुत क्लियर रीज़न दोस्तों ये है कि इसका जो चार्ट है, चार्ट स्ट्रक्चर और जो इसका सेरोलिक पैटर्न है काफ़ी गजब है, ठीक है। उसी की वजह से मुझे लग रहा है स्टॉक ये, ये जा सकता है, आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। बाकी मार्केट इज़ सुप्रीम, ठीक है। मार्केट के बारे में कोई नहीं जानता क्या हो सकता है, ठीक है। हम अपनी एनालिसिस आपके साथ शेयर करते हैं जिसमें हमें प्रॉपर स्टॉप लॉस लगाना पड़ता है और प्रॉपर अपने रिस्क को देखते हुए ट्रेड करना होता है। ट्रेड मतलब इन्वेस्टमेंट करना होता है, ठीक है। जो आपका रिस्क है उसको ध्यान रखो हमेशा। अगर आप मार्केट में कभी भी कुछ भी लेते हो, बाई करते हो, सेल करते हो, अपना रिस्क को ध्यान रखो, बस अपना रिस्क को ध्यान रखो। मान लीजिए अगर आपके पास एक लाख रुपये है कैपिटल, तो आप एक लाख रुपये एक स्टॉक में कभी इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। अगर आप कर रहे हो ना तो आप, इसका मतलब है कि आप अभी बिगनर हो। बिगनर मतलब आप अभी फंसे नहीं हो। फंसे मतलब अभी आपका पैसा वो जीरो नहीं हुआ है, ठीक है। अगर आप एक लाख में से अगर आप पाँच हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये एक स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो इसका आप एक तरह से बोल सकते हो कि आप बिगनर से उठ के थोड़ा ऊपर आ चुके हो। जो भाई जो बिगनर है, बोलना चाहूँगा कि भाई एक लाख रुपये अगर आपके पास है तो भाई पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट मत करना किसी भी स्टॉक में। अगर आप रिलायंस भी बाय कर रहे हो ना तो पूरा इन्वेस्टमेंट कैपिटल, पूरा का पूरा पैसा उसमें मत लगाना, आप पैसा लगाओ टुकड़ों में हमेशा, ठीक है। ये stock market है, यहाँ पर आप बहुत बुरी तरीके से फंस सकती हो, ठीक है सर। आप अपनी रिसर्च भी खुद पहले ऐड कर लेना, उसके बाद डिसाइड करना कि आपको बाय करना है नहीं करना है। दोस्तों देख सकते हो इसका मार्केट कैप मात्र दो करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, वन पॉइंट एट सिक्स का, और करंट प्राइस चला नाइन्टी थ्री पैसे। और स्टॉक सिर्फ बी एस ई में लिस्टेड कंपनी है। हाई लो अगर आप चेक करोगे दोस्तों, अभी करंट ये हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, और दोस्तों बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों एक बात और ऐड करना चाहूँगा, stock as per screener dot in ये स्टॉक डेट फ्री कंपनी है। अभी स्क्रीन में आपको दिख जाएगा, देख लेना आप। और बाकी दोस्तों इस कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस इतने आ, इतने अच्छे नहीं है, मतलब प्रॉफिट लॉस बिल्कुल भी नहीं है, राइट। तो कंपनी प्रॉफिट लॉस के बेसिस में मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, ध्यान रख लेना। जो penny stock अभी एक रुपये से नीचे है उनके प्रॉफिट लॉस जीरो है, ये सबको पता है, मुझे भी पता है, राइट। लेकिन उनमें ना कुछ ऐसा कुछ टेक्निकल चीज़ें आपको देखनी पड़ती है, ढूंढनी पड़ती है, जो ना आपको कन्फर्मेशन दे, आपको हिम्मत दे कि भाई डेफिनेटली ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। penny stock में एक चीज़ काम करती है, वो होती है हिम्मत और कॉन्फिडेंट, ठीक है, कि आप कॉन्फिडेंट हो, फेथ है, आपको कन्विक्शन है कि डेफिनेटली ऊपर जाएगा। तो मेरा जो कन्विक्शन कहता है स्टॉक के बारे में, वो ये कहता है कि ये जो सेलोडिक पैटर्न है ना, ये सिमिलर सेलोडिक पैटर्न है ट्राइडेंट का, ठीक है। मैं आपको बोलना बोल रहा हूँ, अभी बोल रहा हूँ, ये वीडियो आप ना एक महीने दो महीने बाद या तीन महीने बाद जाके देखना, ये स्टॉक आपको मेरे हिसाब से एक अच्छे रिटर्न दिखा सकता है। लेकिन मैं बोलूँगा कि आप पूरा का पूरा पैसा इसमें मत लगा देना, ठीक है। जैसे मैंने बताया ना, कभी मत लगाना पूरा पैसा किसी भी स्टॉक में, किसी के कहने में भी, ठीक है। प्रमोटर के हिसाब से स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, स्टॉक में स्टॉक में वॉल्यूम बहुत कम है, इसलिए ध्यान से स्टॉक की क्वांटिटी बाय करना अपने हिसाब से। तो देख सकते हो दोस्तों, दिसंबर 2017 में 18% के आसपास होल्डिंग थी और सितंबर 2020 आते आते 25% की होल्डिंग हो गई। तो चल क्या रहा है स्टॉक में, आप खुद देखिए चल क्या रहा है। और जो ये उन्होंने होल्डिंग बाय करी है, ये आपकी पब्लिक से बाय करी है। आप देख सकते हो पब्लिक 81% थी, अब 75% है। तो कहने का मतलब ये दोस्तों कि हाँ, डेफिनेटली प्रमोटर्स को भी कुछ पता है कि स्टॉक में हो सकता है। और आपको एक बात और ऐड करना चाहूँगा कि जो होल्डिंग जब इन्होंने बढ़ाई थी, आप देख सकते हो इन्होंने जो होल्डिंग बढ़ाई थी मार्च 2019 के आसपास बढ़ाई थी, तब इसका प्राइस चला था एक रुपये पचास पैसे के आसपास, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक अगर एक रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोज कर देता है, इस बात को ध्यान रख लेना, एक रुपये पचास पैसे के ऊपर अगर इस, इस स्टॉक ने क्लोज कर दिया, जब इन्होंने होल्डिंग इंक्रीज करी थी प्रमोटर्स ने, तब ये प्राइस चल रहा था। अभी आपको चार्ट दिख जाएगा स्क्रीन में, देख लेना आप।
तो अगर ये इसके ऊपर क्लोज कर देता है तो डेफिनेटली ये रॉकेट हो सकता है, आपको आराम से चार से पाँच रुपये का टारगेट दिखा सकता है। इसको आने में टाइम लग सकता है, मार्क माय वर्ड, एक साल दो साल भी लग सकता है, ठीक है। सकता है। अब आप बोलोगे सर ये कैसे पॉसिबल है, तो देखो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं आपको बहुत, अगर मैं डिटेल में घुसूंगा ना, क्यों मैं स्टॉक को बोला हूँ ट्राइडेंट की तरह काम कर सकता है, इसका रीज़न ये है कि दोस्तों क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ना मार्केट में सिमिलर होती है, कुछ पैटर्न होते हैं दोस्तों मार्केट में ना, बहुत सारे पैटर्न काम करते हैं, आपको उन पैटर्न को निकालना होता है, ढूंढना होता है। तो जो ट्राइडेंट का जो पैटर्न था वो सिमिलर पैटर्न स्टॉक का बन रहा है मेरे लिए, राइट। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली ये स्टॉक आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है, लेकिन जो पैटर्न बना था, देखो भाई अगर आपको कभी साठ पैसे स्टॉक मिले आंखें बंद करके बाय कर लेना, जैकपॉट हो सकता है। और स्टॉक में ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है तो ज़्यादा क्वांटिटी बाय मत करना। और दूसरी बात, हमेशा अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए मार्केट में इन्वेस्ट किया करो। रिस्क पता है तो तभी मार्केट में बाय सेल करो, नहीं पता तो पहले पता करो कि आपका रिस्क क्या है। अगर मैं उसके डीप में जाऊंगा, अगर उस स्टॉक के डीप में जाऊंगा, पैटर्न आपको दिखाऊंगा क्या पैटर्न डीप में जाऊंगा, तो उसके लिए कम से कम मुझे चाहिए एक घंटा, राइट। तो एक घंटे का वीडियो शायद आप लोग ना देख ना पाओ, राइट। इसलिए मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि स्टॉक को आप ये है, ये है, ये ऐसा है, उसके पीछे के जो, जो प्लानिंग होती है, मतलब पीछे मैंने क्या चार्ट में देखा है उसको दिखाने के लिए मुझे कम से कम आपको एक घंटा लेना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए बहुत सारा वीडियो बनाना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ों को कंपेयर करके दिखाना पड़ेगा कि ऐसे हुआ ऐसे हुआ, पूरा नंबर का खेल है, राइट। तो उसको दिखाने के लिए आपको पूरा एक घंटा देना पड़ेगा। अगर आप अपना पूरा एक घंटा देना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि हाँ सर मैं अपना एक घंटा दे सकता हूँ, मैं डेफिनेटली आप बनाओ वीडियो इतना लंबा, तो डेफिनेटली मैं सोचूंगा उसको बनाने के लिए एक घंटा दो घंटा का वो वीडियो हो सकता है फिर, ठीक है। ये स्टॉक नेक्स्ट ट्राइडेंट हो सकता है। कंपनी के प्रमोटर्स खुद ही अपने स्टॉक बाय कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो रीजन होगा कि भाई अपने स्टॉक क्यों कोई बाय करता है, वो भी किससे बाय कर रहा है, पब्लिक से बाय कर रहा है। पब्लिक मतलब जिनके पास ये होल्डिंग पड़ा हुआ है। तो मेरे अब दोस्तों अब बात कर ले चार्ट के हिसाब से। दोस्तों देखिए चार्ट खोला मैंने, तो चार्ट में मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके आपको दिख रहा होगा ये डेढ़ रुपये का ही प्राइस है। अगर इसके ऊपर इसने क्लोज कर दिया तो आपको अच्छे लेवल दिखा सकता है। और दोस्तों देख सकते हो अभी नाइन्टी थ्री पैसे चल रहा है, आप बाय करके चल सकते हो, ठीक है। अगर आप वेट करना चाहते हो, अगर आप यहाँ बाय करते हो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको ये कभी इधर एरिया में मिलता है, ये निकल के आता है साठ पैसे के आसपास, कभी अगर आपको साठ पैसे में दिखे, कभी क्या डेफिनेटली दिखेगा, ठीक है। ध्यान रख लो जो भी स्टॉक मल्टीबैगर होते हैं वो हमेशा सपोर्ट लेते हैं, ठीक है। ये स्टॉक ऊपर जाएगा दोबारा नीचे भी आएगा, तो साठ पैसे के आसपास सपोर्ट ले सकता है। ये सपोर्ट क्या पता नेक्स्ट ईयर ले, ठीक है। स्टॉक ज़्यादा देखो भाई, अगर आपको कभी साठ पैसे स्टॉक मिले आंखें बंद करके बाय कर लेना, जैकपॉट हो सकता है। और स्टॉक में ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है तो ज़्यादा क्वांटिटी बाय मत करना। और दूसरी बात, हमेशा अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए मार्केट में इन्वेस्ट किया करो। रिस्क पता है तो तभी मार्केट में बाय सेल करो, नहीं पता तो पहले पता करो कि आपका रिस्क क्या है। और, और दोस्तों सबसे बड़ी बात, शेयरहोल्डिंग पैटर्न बहुत गजब का है। प्रमोटर खुद ही स्टॉक को बाय कर रहे हैं, वो भी पब्लिक से बाय कर रहे हैं, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो खबर होगी जो फ्यूचर में रिवील हो सकती है, जो सिर्फ प्रमोटर्स को पता है, तो पता है, क्योंकि खबर सिर्फ दो बंदों को पता रहती है, एक है भगवान और एक है प्रमोटर्स। तो भाई भगवान तो तुम बन नहीं सकते, तो यार प्रमोटर की चाल को फॉलो कर लो बस, राइट भाई। डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो। और एक और बात बोलूँगा भाई।
ये टिकर टैप के अकॉर्डिंग ठीक ठाक है, गुड, ठीक है, एंट्री पॉइंट अच्छा मिल रहा है, ठीक है। बाकी देख सकते हैं ए एस एम लिस्ट में आ रहा है, तो आपकी मर्जी, आपको इन्वेस्टमेंट करनी है नहीं करनी है, आप कर सकते हो। चलो है, मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा डेफिनेटली लाइक कर देना, शेयर कर देना, कॉमेंट कर देना और बाय बाय।